नवास्कार स्वगत्याप का हमारे अचार चागेंदर मिशाच चैनल पर 13 जुलाई को 90 साल बाद दिखेगा गुरु पूरिमा का चांद इन चार राश्यों के लगेगी लोटरी दोस्तों पुरे 90 सालों के बाद 13 जुलाई दिखेगा गुरु पूरिमा का चांद इन चार राश्यों की लगेगी लोटरी जी हां दोस्तो माता लक्ष्मी जी के आशिरवास से 13 जुलाई दिन बुद्धवार को गुरु पूरिमा के दिन बन रहे हैं महा शुबशयोग महा लक्ष्मी योग जिसके कारण इन चार राशवालों की लोटरी लगने वाली है ये चार राशवाले धनसे माला माल होने वाले हैं स्वेम माता लक्ष्मी जी अब इन चार राशवालों के घर में पधार रही हैं जिससे अब इन चार राशवालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं अब इन चार राशवालों के जीवन में माता लक्ष्मी जी के आशिरवास से आने वाली है अ पर खुशियां ही खुशियां जिससे अब इन चार राशवालों का जीवन बदल जाएगा जी हां दोस्तों वो खुशनसीब और भागसाली राशियां कौन-कौन सी है जिन के उपर माता लक्षमी जी का आसरवाद 13 जुलाई गुरु पुडिमा के दिन बन रहे हैं इस महा लक पुशनसीब और भागसाली राशियों के बारे में बताएंगे इसलिए बीडियो को आप शुरू से लेकर अन तक जरूर देखेगा दोस्तों असाड मास में पढ़ने वाली पुडिमा को गुरु पुडिमा के नाम से जाना जाता है धार्मिक मानताओं के अनसार इस दिन चार बेदों का ग्यान देने वाले महा रिशी बेदब ब्यास जी के जन्म हुआ था मानव जाती के प्रति उनकी योगदान को देखते हुए उनके जन्मोस्तों को गुरु पुडिमा के रूप में मनाय जाता है महा रिशी बेदब ब्यास जी ने पहली बार मानव जाती को चार बेदों का ग्यान दिया था इसलिए इन्हें प्रतम गुरु की उपाधी दी जाती है साथी साथ गुरु पुडिमा के दिन भागवान विश्णू माता लक्ष्मी जी का पूजन का विशेश महत होता है जी हां दस्तों इस बार गुरु पुडिमा का पर्व 13 जुलाई दिन बुद्धवार को मनाया जाएगा पंचांग के अनुसार इस साल असाड गुरु पुडिमा के दिन मंगल बुद्ध गुरु और सनी शुब इस्तिती में है इनकी इस शुब इस्तिती की वज़े से गुरु पुडिमा पर कई सारे राजयोग और धनयोग करनिवार हो रहा है इस वार की गुरुपूरिमा बहुत ही खास मानी जा रही है इस वार की गुरुपूरिमा पर बहुत ही शुबस्योग में आ रही है इस पावन दिन आप शुबह जल्दी उठकर इश्णान करें हो शके तो गंगा तीर्थ सरोबर में इश्णान करें या फिर अगर आप इस दि तिर्फ इस्थानों पर नहीं जा सकते हैं तो अपने घर पर ही नहाने के पानी में थोड़सा गंगा जल मिला कर नहाएं तो आपको पवित्र नदियों का फल मिलता है। जो दिखता है चांद वो बहुती दूलब सुबसायोग में दिखता है गुरू पूरिमा के दिन दिखने वाला चांद 90 वरसों के बाद ऐसा पहली बार दिखाई दे रहा है क्योंकि इस दिन का दिखने वाला ये चांद गुरू पूरिमा का चांद बहुती बड़ा चमकीला और बहुती खुपसूरत दिखाई देता है और आकार में सबसे बड़ा होता है ये सभी पुडिमाओं में से स्ट्रेश्ट पुडिमा मानी जाती है गुरु पुडिमा का हमारे हिंदुधर्म में बहुती खास महत्म है इस दिन अपने गुरु से दिक्षा लेनी चाहिए, मंत्र लेना चाहिए, और साथी साथ इस दिन गुरु की शेवा और गुरु को कुछ न कुछ उपहार में देना चाहिए, गुरु पूर्मा के दिन गुरु की शेवा करना और गुरु को कुछ उपहार में देना बहुत ही स प्रेश्ट माना जाता है इस दिन आपको दान दच्छना भी करना चाहिए अनका वस्त्र का दान जरूर करें इस दिन सफेद वस्त्र का दान जरूर करें दोस्तों खास बार तो यह कि इस बार 13 जुलाई को यह 90 साल बाद दिखेगा गुरू पुडिमा का चांद क्योंकि इस उसमें थोड़ा सा दूध चावल और मिस्री डाल के चंद्रमा को अर्धे दें और ओम चंद्र देवायन में इस वंत्र का जाप करें चंद्रमा से अपनी मनो काम ना बोलें तो माता लक्ष्मी कृपा बरस्ती है दोस्तों खास बात तो यह कि इस दिन का जो चांद देखता है गुरु पड़िमा का चंद वो बहुती खास दिखता है कई सव सालों के बाद ऐसा बहुती खुबसूरत चंद दिखाई देगा दोस्तों इन तमाम दुरलब सब संयोगों के बनने से माता लक्ष्मी के विशेश कृपा इन चार राश्यों पर पढ़ने जा रही है अब आपको इस वीडियो में इन ही खुश नसीब भागशाली राश्यों के बारे में बताएंगे तो आप से अनरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिशना करें और इसे शुरू से लेकर अन तक जरूर देखें तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों बताना चाहेंगे कि ग पूजा राधना करके ही दिन की सुरूरात करें चाहे तो बरत का संकल पे भी ले सकते हैं इस दिन आप खीर वगरा दूद वगरा का दान करें सफेद वस्त्र का दान करें दोस्तों बताना चाहेंगे कि सबसे पहली जो राशी है वो है यहां पर दोस्तों करने राश करने र जोजनाओं का लाब मिलेगा जोकार अधोरे पड़े थे पिन्निक थे उन्हें पूरा करेंगे माता लक्ष्मी के कृपा से अब आप ब्यापार में वर्दी देखने को मिलेगा नई जोब लगने के संभावना बन रही है साथी ब्यापार में आपको प्रसिद्धी प्राप्त कई महत्मौर छेतरों से लाब होगा जोकार अधोरे पड़े थे पिन्निक थे उन्हें पूरा कर सकते हैं माता लक्ष्मी कृपा से अब आप आंधरी के स्तरोद बढ़ाएंगे नोकर में प्रमोसन और सेलेर वे वर्दी होगी कई महत्मौर छेतरों से लाब होगा आपके द दवरा बनाएगे योजनाए काफी करगर साबित होगी कई महत्मौर छेतरों से लाब होगा अगली जो राशी है यानि दोस्तों बता दे वो हयां पर मीन रास मीन रास के आद को बता दे कि अब आपकी लोटरी लगने वाली है लोटरी शट्टे में भाग अजवाएंगे त नेक जगों से आपको धन का लाब होगा आपके दोरा बनाएगे योजनाए काफी कारगर सावित होगे साथी धन संपत्ति में जाफा होगा कारियों ब्रसिद्धी प्राप्ति होगी अभी तक जो योजनाए बंद पड़े थे उन्हें फिर से सुरू करेंगे माता लक्ष्म किरपा से या है गुरु पूरिमा का दिन बहुत ही खास रहने वाला है कई मेहत्पूर्ण छेत्रों से लाब होगा अब अगली यानि यह तीसरी जो राशी आती दोस्तों बता दे वो हैं यांपर मकर रास मकर रास कहते को अब आपकी आंदनी के सरोत बढ़ेंगे ब्यापा पड़े थे बिजनेस में अपार जो बंद पड़े थे वो पुनए एकवार फिर से सुरू करने का प्रयास करेंगे साजेदारी में बिजनेस में अपार में तरक्की मिलेगी साथी साथ बता देगी आपको संतान प्राप्ति की योग बन रहे हैं घरे उली जीवलम काफी वे साथी साथ खोपसूरत पल बेतीत करेंगे कुछ एक दुसरे को गुप्ट दे सकते हैं एक दुसरे को साथ काफी अच्छा वक्त विताने का मोहल बन सकता है साथी साथ ससुराल पक्षी से भी कोई सुब समाचारों की प्रात्ति होगी आने जाने का मौका मिलेगा बिदेश क तो कुछ महत्पूर कार करने का मौका मिलेगा अभी तक जो बंद पड़े ब्यापार ठप पड़े थे उन्हें पूरा करेंगे साथी साथ स्वास संबंधी परिसानिया खात्म होंगी अब अगले यानी जो चोथी जो राशी है जिसकी लोटरी लगने वाली है वो है यहाँ बनाई गई योजने काफी कारगर साबित होगी लगतार ब्यापार में घाटा चल रहा था तो उसकी भरपाई करेंगे पिंडिंग कामों को पूरा करेंगे शाती साथ इसमें आप साज़ेदारी में कोई काम कर रहें तो बिछे सिलाब होगा धन संपत्ति कलाब होगा ब्या पूर्ण छेतरों सिलाब होगा अब तक जो कार अधूरे पड़ेते पेंडिक ते उन्हें पूरा कर सकते हैं धन संपत्ति में लाव जवर्यस्त देखने को मिलेगी कारियों में आ रहे ही रुकावटी दूर होगी दोस्तों इन चार राश्यों के उपर माता लक्ष्मी को व झाल